हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका हमारे Rising garden में। तो मिलिए इस प्रकृति के खूबसूरत दृश्य से और इस दृश्य के हम सभी आप अपने हाथों से अपने घर के आँगन में छत पर खुद से बना सकते हैं। इस खूबसूरती को खुद से अपने लिए हर जगह बना सकते हैं और हर जगह इस वातावरण को हम क्रिएट कर सकते हैं। थोड़ा सा मेहनत कीजिए, थोड़ा सा प्यार कीजिए पेड़ पौधों से। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कि इस मई के तपती गर्मी में मैंने क्यों जो है सो इस बोगनविला के प्लांट को सेपरेट करने का कोशिश किया है। ये देखिए, मैंने एक छोटी सी कटिंग लगा रखी थी बोगनविला की और ये मेरा हिबिस्कस, हाइब्रिड हिबिस्कस का प्लांट है, उसी में मैंने ये कटिंग लगा रखा था। अब दोनों प्लांट जो है सो एक बराबर हो गए हैं और ये पॉट बहुत छोटा सा है। ये देखिए, हिबिस्कस में भी फ्लावरिंग होने लगा है। तो जो है सो एक और रीज़न है कि हिबिस्कस को थोड़ा सा पानी चाहिए होता है और बोगनविला को थोड़ा सा पानी कम चाहिए होता है। तो ये रीज़न भी है इन दोनों को सेपरेट करने का। बस इसी वजह से जो है मैं इन दोनों को सेपरेट करने का कोशिश कर रही हूँ। हालाँकि आप इतनी तपती गर्मी में रिपोर्ट नहीं करें, रिपोर्ट करने से थोड़ा सा बचे। मुझे बहुत ज़्यादा इमरजेंसी है, इसलिए मैंने इन दोनों प्लांट को अलग किया है। बिगनर्स के लिए मैं मना करूँगी कि इस समय ये मौसम नहीं है reporting का, प्लीज़ आप नहीं करें, करें भी तो बहुत सावधानी से करें और थोड़े केयर के साथ करें। ये देखिए, मैंने एक गमला लिया है और मैंने पहले से इसकी मिट्टी बना रखी थी। एक्चुअली में मैंने कोई प्लांट इसमें शायद लगाया था, वही ये प्लांटर है। और जो है सो मेरी मिट्टी तो आप देख ही रहे हैं कितनी भुरभुरी मिट्टी है। मैं हर गमले की मिट्टी वेलड्रन बनाती हूँ ताकि पानी इसमें नहीं रुके। ये देखिए फ्रेंड्स, अब इससे कोशिश करती हूँ कि मैं अपने दोनों प्लांट को सेपरेट कर लूँ और अच्छे से निकाल पाऊँ। तो बहुत ही सावधानी के साथ इनको, क्योंकि मेरा इसमें दो दो प्लांट लगा हुआ है और एक को इसी में छोड़ना है, एक को निकालना है, तो बहुत ही सावधानी से जो है इस काम को करना पड़ेगा। देखिए मैं कैसे कर पा रही हूँ और रूट भी डिस्टर्ब नहीं हो। कोशिश करती हूँ कि रूट भी डिस्टर्ब नहीं हो। फ्रेंड्स, इस समय पे मेरे बच्चे मेरे साथ नहीं होते हैं, स्कूल चले गए हैं, तो थोड़ा सा मैं खुद ही एक हाथ से वीडियो बना रही हूँ, एक हाथ से शूट कर रही हूँ, तो पूरी निकालने का वीडियो थोड़ा सा स्किप हो गया है। तो ये देखिए, रूट लग रहा है हल्का सा डिस्टर्ब हो गया है, कोई बात नहीं, बहुत अच्छे से सरवाइव कर जाएगा। तो ये देखिए, मेरा हिबिस्कस का प्लांट बहुत अच्छे से है और मैं इस प्लांटर में इसको शिफ्ट करूँगी।
आप जब भी किसी भी प्लांट को रिपोर्ट करें तो उस समय कोई फर्टिलाइज़र नहीं दें। जो है नॉर्मल आप गार्डन सॉइल, कोकोपीट या राइस हस्क और या फिर सैंड, ये तीन भाग मिला कर के तीन पार्ट में आप मिट्टी बनाएँ। इसमें खाद नहीं दें। 10 से 15 दिन के बाद जब आपका प्लांट फिर से चलने लगे तब आप इसमें फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। ये देखिए, मैंने अपने प्लांट को इसमें शिफ्ट कर दिया। अब मैं इसमें कुछ नहीं करूँगी, बस जो है सो अब इसमें वाटरिंग करना है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी कोशिश, मेरा वीडियो अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलें ताकि आपको नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इधर में मैं वीडियो नहीं डाल पा रही हूँ, कारण मैंने आपसे शेयर किया था क्योंकि मेरे घर में कुछ काम चल रहा है कंस्ट्रक्शन का, इस वजह से मैं वीडियो लेट हो जा रही है और मैं ऐसे भी कुछ काम करती हूँ जिस वजह से मैं दोनों तरफ ध्यान नहीं दे पा रही हूँ। तो प्लीज़ इस बात को कोऑपरेट कीजिएगा। मैं कोशिश करूँगी कि अब वीडियो में देरी नहीं हो। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा एक हिबिस्कस फ्लावर है मेरा और पीच कलर का और रेड कलर का मैं किसी वीडियो में आपसे शेयर कर चुकी हूँ इसको। तो ये देखिए, बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत प्लांट है ये। और ये मेरा बोगनविला जो है मैंने कटिंग से लगाया था। ये पिंक कलर का बोगनविला है और नॉर्मली सभी घरों में इस कलर के होते हैं बोगनविला, वही कलर है ये। ये देखिए फ्रेंड्स, प्रकृति का तो ये सुंदर नज़ारा है। ये वीडियो मैं इसलिए बनाती हूँ कि मेरे माध्यम से कुछ लोग तो कम से कम जो है सो गार्डनिंग से जुड़ेंगे और अपने अपने घरों में, आंगन में, छत पे गार्डनिंग करेंगे। तो मुझे बहुत खुशी होगी कि मैंने कुछ लोगों को तो प्रेरित किया है इस चीज़ के लिए। ये देखिए एप्सम सॉल्ट, बस और कुछ नहीं, ताकि पौधे स्ट्रेस में चले जाते हैं reporting के समय। तो एप्सम सॉल्ट मिलाकर मैं इसमें वाटरिंग कर दी और कुछ नहीं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।